अर्से बाद लोट आई कॉंग्रेस की खुसियां प्रियंका गाधी को मिली बड़ी जिम्मेदारी कॉंग्रेसियों में भयंकर जश्न दरिशल आपको बदा दे उत्तर प्रिदेस में कॉंग्रेस और खास तवर से गाधी परिवार का गढ़माने जाने वाले रायबरेली और अमेठी सीट पर आठकलों का दवर अब खत्म होता हुआ नजर आ रहा है ख़बर है कि कॉंग्रेस ने रायबरेली से प्रियांका गाधी वाटरा को उतरने का फैसला किया है शात ही राहूल गाधी अमेठी और वायनाड दोनों ही सीटों से लड़ेंगे फिलाल इसका आधिकारिक एलान होना अभी भी बाकी है एंडे टीबी की रिपोर्ट में सुत्रों के हवाले से बताया गया है कि प्रियांका गाधी रायबरेली सीट से चुनाओ डेबलू करने जरही है वही राहूल 2019 लोग सभा चुनाओ की हितरह आमेठी और वायनाड से चुनाओ लड़ेंगे खास बात यहा है कि वाम दलों की तरफ से केरल के वायनाड सीट पर उम्मीदवार का एलान कर दिया गया था इसके बाद से ही आमेठी को लेकर भी चर्चाय तेश थी साल 2004 सही राइबरेली सीट पर कॉंग्रेस की पूर बराष्टिया ध्यच सोनिय गाधी जीत दर्ज करती आ रही थी 2019 में वहां उत्तर प्रदेश की 80 सीटों में से कॉंग्रेस की एक मात्र सांसद थी इस बार उन्होंने रजस्थान से राजसभा का रुख किया हाला कि कहा ज दर्स की है हाला कि बीते लोग सभा चुलावे भारती जुन्ता पार्टी प्रत्यासी इसमृती इरानी ने उन्हें 50 हजार से ज़्यादा मतों से हारा दिया था इसी के साथ आपको बदा दे भारती जुन्ता पार्टी ने बीते सनिवार को ही 1951 उम्मीदवारों की पारे लि सकती है फिलाल इसे लेकर आधिकारिक तोर पर कुछ नहीं कहा गया है